स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म Drishti PCS के चैनल पर। और आज इस वीडियो के माध्यम से हम उन तमाम सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे जो कि बनाई गई ऐसे महत्वपूर्ण खबरों के आधार पर जो बीते हफ्ते सुर्खियों में रही हैं। यानी ये वो खबरें हैं जिनके आधार पर जो आगामी परीक्षा होने वाली है उस पर समसामयिकी से जोड़ करके कोई भी सवाल बनाया जा सकता है। तो लिहाजा ये खबरें हमारे लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं, इनसे संबंधित जो भी अन्य तथ्य हो सकते हैं वो भी काफी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो आइए एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि पहला सवाल आप सभी के लिए क्या बनाया गया है। प्रश्न है, राज्य सरकार द्वारा पहली बार Uttar Pradesh international trade show 2023 का आयोजन कहां किया जाएगा? विकल्प है ग्रेटर नोएडा, लखनऊ, गाजियाबाद या फिर वाराणसी। यहां पर यह बात ध्यान देनी है कि यह जो आयोजन किया जा रहा है इंटरनेशनल ट्रेड शो का, यह उत्तर प्रदेश में पहली बार किया जाएगा, इसलिए यह काफी महत्वपूर्ण हो जाता है और इसका आयोजन जो है उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में किया जाएगा। इससे संबंधित कुछ मुख्य बातों को देखें जो हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकती हैं। तो इसका आयोजन ग्रेटर नोएडा में कहां पर किया जाएगा? तो यहां पर India expo centre and mart में 21 से 25 सितंबर 2023 के मध्य इसका आयोजन किया जाएगा और यहां पर विभिन्न प्रकार की प्रदर्शनियां लगाई जाएंगी, साथ ही सेमिनार और सांस्कृतिक गतिविधियों का भी आयोजन इस शो में किया जाएगा। इस शो में अच्छा व्यापार करने वाले उत्पादकों को पुरस्कृत भी किया जाएगा। प्रदर्शनी में अलग-अलग सेक्टरों से जुड़े 2000 से अधिक उत्पादक और निर्यातक भाग लेंगे। तो यहां से प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए यानी ग्रेटर नोएडा हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। राज्य कैबिनेट ने मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना उच्च शिक्षा का विस्तार करते हुए इसमें सभी ग्रेजुएट पास युवाओं को जोड़ने का प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस योजना में स्टाइपेंड की राशि को भी बढ़ाकर प्रति माह छह हजार रुपए किया गया है। आपको कूट का प्रयोग करते हुए सही विकल्प का चुनाव करना है। तो दरअसल अभी हाल ही में राज्य कैबिनेट के द्वारा मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना में विस्तार किया गया है और इसमें उन तमाम ग्रेजुएट युवाओं को भी शामिल किया गया है जो कि ग्रेजुएट की परीक्षा पास कर चुके हैं। साथ ही साथ जो इसमें मासिक स्टाइपेंड की राशि दी जाती है उसे भी बढ़ाया गया है, लेकिन यह राशि छह हजार रुपए नहीं बल्कि नौ हजार रुपए कर दी गई है। तो यहाँ पर जो दूसरा कथन है ये गलत है, जबकि पहला कथन बिल्कुल सही है। तो प्रश्न सह, का सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि केवल एक, यानी पहला स्टेटमेंट सही है। इसके अंतर्गत बात करें तो कैबिनेट ने योजना के तहत प्रशिक्षुओं को निजी प्रतिष्ठानों की ओर से दिए जाने वाले स्टाइपेंड में एक हजार रुपए की प्रतिपूर्ति राज्य सरकार की ओर से किए जाने पर सहमति दी है। यहां पर ध्यान रखना है कि जो निजी निजी प्रतिष्ठान है वहां पर जो ट्रेनी है या जो प्रशिक्षु है हिंदी में कहें तो उनको जो स्टाइपेंड दिया जाता है उसमें से एक हजार रुपए जो है प्रतिपूर्ति के रूप में राज्य सरकार के द्वारा से दिया जाएगा। और अगर इस पूरे योजना के अंतर्गत जो स्टाइपेंड राशि थी उसे देखें, स्टाइपेंड की राशि को बढ़ाकर प्रति माह नौ हजार रुपए किया गया है। इसमें राज्य सरकार की ओर से एक हजार रुपए की प्रतिपूर्ति, जैसा कि पहले यहां पर आप देख सकते हैं, की जाएगी, जबकि बाकी राशि केंद्र सरकार एवं आंत्रप्रेन्योर्स द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। तो ये वाला फैक्ट काफी महत्वपूर्ण है कि इसमें एक हजार रुपए की जो राशि है ये राज्य सरकार के द्वारा प्रतिपूर्ति के रूप में मुहैया कराई जाएगी। बाकी जो राशि बचती है आठ हजार रुपए की, उसमें केंद्र सरकार और साथ ही साथ जो आंत्रप्रेन्योर हैं उनके द्वारा योगदान दिया जाएगा। अगला प्रश्न है, गोरखपुर में आयोजित दो दिवसीय कुश्ती प्रतियोगिता के समापन समारोह में विजेता खिलाड़ियों को निम्नलिखित में से किस सम्मान से सम्मानित किया गया? विकल्प है उत्तर प्रदेश केसरी, उत्तर प्रदेश कुमार, उत्तर प्रदेश वीर अभिमन्यु या फिर उपर्युक्त सभी। तो प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। अभी हाल ही में गोरखपुर में दो दिवसीय कुश्ती प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था और इसमें जो भी खिलाड़ी विजयी घोषित हुए हैं उन्हें उत्तर प्रदेश केसरी, उत्तर प्रदेश कुमार और उत्तर प्रदेश वीर अभिमन्यु से सम्मानित किया गया है। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प डी वाला हो जाएगा। यहां पर आप देखें तो ये वो खिलाड़ी हैं जो विजेता के रूप में इस प्रतियोगिता में उभर करके सामने आए हैं। इसके अंतर्गत देखें तो विजेता खिलाड़ियों को उत्तर प्रदेश केसरी, उत्तर प्रदेश कुमार, उत्तर प्रदेश वीर अभिमन्यु पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। प्रदेश सरकार ने गोरखपुर के खेल प्रेमियों के साथ मिलकर इस कुश्ती प्रतियोगिता का आयोजन किया और सामूहिक भागीदारी से इसे रोचक भी बनाया है। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश केसरी का पुरस्कार जिसने जीता है जोंटी को एक लाख एक हजार रुपए व गदा तथा उप विजेता वीरेश कुंडू को इक्यावन हजार रुपए देकर के पुरस्कृत किया गया है। वहीं उत्तर प्रदेश कुमार की बात करें तो सौरभ यादव को इक्यावन हजार रुपए देकर के इन्हें पुरस्कृत किया गया, साथ में गदा भी इन्हें दी गई है सम्मान स्वरूप। उत्तर प्रदेश के वीर अभिमन्यु पुरस्कार जो है आदित्य यादव ने जीता है और पुरस्कार स्वरूप इन्हें इक्यावन हजार रुपए व गदा दे करके सम्मानित किया गया है। तो ये तीन पुरस्कार रहे जिससे कि इन तमाम विजेताओं को सम्मानित किया गया है। साथ ही साथ जो राशि है ये भी इन्हें मुहैया कराई गई है। तो सवाल के रूप में राशि देकर के भी पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश केसरी पुरस्कार से सम्मानित होने वाले विजेता को कितनी राशि देकर के पुरस्कृत किया गया है। तो एक लाख एक हजार रुपए ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, राशि भी आपको ध्यान में रखना है क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन भी परीक्षा में पूछे जाते हैं, ये आप सभी को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से देख करके अनुमान लग जाएगा। तो चलिए एपिसोड एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। राज्य में पहली बार कब शाम को स्कूल खोले गए? 14 जुलाई, 14 अगस्त, 23 अगस्त या फिर 24 अगस्त। तो आप सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में भारत द्वारा, भारत कह लें या इसरो कहें, इसरो के द्वारा चंद्रयान तीन की लैंडिंग जो है 23 अगस्त को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक कराई गई है। और इसी पूरे दृश्य को लाइव देखने के लिए उत्तर प्रदेश में पहली बार 23 अगस्त को शाम को स्कूल खोले गए थे। तो प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि 23 अगस्त। तो यहां पर आप देखें कि 23 अगस्त को पहली बार शाम को खोले जाने की व्यवस्था की गई थी और इसके लिए जो दिशा निर्देश दिया गया था केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से यह दिशा निर्देश राज्य सरकार को दिया गया था, जिसमें कि प्राचार्यों और बेसिक शिक्षा अधिकारियों को ये दिशा निर्देश दिए गए थे कि वे विद्यालयों और शैक्षणिक संस्थानों से छात्र छात्राओं एवं शिक्षकों के साथ शाम पांच बज के पंद्रह मिनट से छह बज के पंद्रह मिनट तक विशेष सभा कराएं। इस दौरान चंद्रयान थ्री की लैंडिंग को प्रदेश के स्कूली बच्चों बच्चों को टीवी या यूट्यूब चैनल पर सीधे प्रसारण से दिखाया गया। यह भारतीय विज्ञान, इंजीनियरिंग, प्रौद्योगिकी और उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण कदम भी माना जा रहा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मिशन के तहत प्रदेश के सत्रह नगर निगम वाले शहरों में खोले जाएंगे दीदी कैफे? तो उत्तर प्रदेश महिला सामर्थ्य योजना, उत्तर प्रदेश महिला सशक्तिकरण योजना, शहरी आजीविका मिशन या फिर मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है शहरी आजीविका मिशन है, यानी इस मिशन के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के सत्रह नगर निगम वाले शहरों में दीदी कैफे खोले जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। दरअसल यह जो पूरी की पूरी योजना है यह वाराणसी में की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के विभिन्न सत्रह नगर निगमों वाले शहरों में खोली जाएंगी। यहाँ पर देखें तो शहरी आजीविका मिशन के तहत प्रदेश के सत्रह नगर निगम में दीदी कैफे खोले जाने हैं। वाराणसी की तर्ज पर ही सरकारी कार्यालयों में कार्यालयों में खोले जाने वाले दीदी कैफे में जो मिलने वाली खाद्य सामग्री है उसकी कीमत जो है।
आम जगहों पर मिलने वाली खाद्य सामग्री से कम होगी, तो इसलिए भी यह काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। साथ ही साथ दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत स्वयं सहायता समूह शहर की महिलाएं इन कैफे को संचालित करेंगी। यानी कि अगर हम बात करें इसकी पात्रता की, तो ये जो दीदी कैफे होंगी उनको संचालित करने के लिए वो महिलाएं ही पात्र होंगी जो कि दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत स्वयं सहायता समूह शहर में शामिल होंगी। तो ये पात्रता की बात करता है। और किस मिशन के तहत इसको खोला जा रहा है? शहरी आजीविका मिशन। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। राज्य सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस कक्षा के छात्रों को मुफ्त में किताबें दी जाएंगी? पांचवी से कक्षा दसवीं तक, छठी से कक्षा बारहवीं, दसवीं से कक्षा बारहवीं या फिर नवीं से कक्षा बारहवीं। दरअसल छात्रों में शिक्षा की अलग को जगाना और साथ ही साथ ऐसे मध्यम वर्गीय परिवार और जो गरीबी रेखा के नीचे वाले परिवार हैं उनके बच्चों की शिक्षा में किसी भी प्रकार की बाधा ना आ सके, साथ ही साथ शिक्षा के लिए उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए नवीं कक्षा से बारहवीं कक्षा तक के बच्चों को, छात्रों को मुफ्त में किताबें मुहैया कराई जाएंगी। इसके लिए तकरीबन उन्नीस दशमलव सात जीरो करोड़ रुपए की राशि का भी प्रावधान किया गया है। तो प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के चौबीस सौ अट्ठाईस राजकीय माध्यमिक स्कूलों में। ये बात महत्वपूर्ण है कि राजकीय माध्यमिक स्कूलों में, ये नहीं कि जो भी निजी संस्थान है वहां पर नहीं, जो राजकीय माध्यमिक स्कूल है वहां पर कक्षा नौ से कक्षा बारह में पढ़ने वाले छात्रों को पुस्तकें अब मुफ्त में दी जाएंगी। ये सरकार इन किताबों को उपलब्ध कराने के लिए उन्नीस दशमलव सात जीरो करोड़ रुपए खर्च करेगी। अगला प्रश्न है, वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली एस फोर डबल जीरो किस देश की है? अमेरिका, इजराइल, ब्रिटेन या फिर रूस? तो दरअसल यह विमान भेदक एक मिसाइल है जो कि रसिया से संबंधित है और अभी हाल ही में यूक्रेन ने यह बात कही है कि क्रीमिया पर अटैक करने वाली ये जो वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली एस फोर हंड्रेड है इसको नष्ट कर दिया है यूक्रेन ने। तो ये जो प्रणाली है या एस फोर की बात करें तो ये रसिया से संबंधित है, रसिया की है। थोड़ा विस्तार में अगर देखें तो कुछ इसके चित्र को अगर हम देखें तो इस तरह से दिखती है। यूक्रेन ने हाल ही में कहा है कि उसने क्रीमिया प्रायद्वीप पर रूसी एस फोर हंड्रेड विमान भेदी प्रणाली को नष्ट कर दिया है। इसकी क्या खासियत है इसको अगर देखें तो यह सतह से हवा में मार करने वाली रूस की मिसाइल प्रणाली है। यह दुनिया की सबसे उन्नत वायु रक्षा प्रणालियों में से एक है जो एक साथ आने वाली कई वस्तुओं को ट्रैक कर सकती है। इसे रूस के अल्माज सेंट्रल डिजाइन ब्यूरो द्वारा विकसित किया गया है। यह नाम महत्वपूर्ण है, आप सभी चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। भारत ने अक्टूबर 2018 में पाँच एस फोर हंड्रेड सिस्टम हासिल करने के लिए रूस के साथ 5.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर के समझौते पर भी हस्ताक्षर किया था। तो ये जो टेक्नोलॉजी है काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह विमान भेदी प्रणाली है। चलिए आगे चलते हैं। सवाल है, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना कब से शुरू की जाएगी? अगस्त 2023, सितंबर 2023, अक्टूबर 2023 या नवंबर 2023। दरअसल जो यह जो योजना है यह चालान से संबंधित योजना है जिसे सितंबर 2023 से शुरू किया जाएगा। इस योजना के तहत अगर हम बात करें तो भारत सरकार द्वारा राज्य सरकारों के सहयोग से इस योजना को शुरू किया जाएगा। यह एक चालान प्रोत्साहन योजना है जिसे 1 सितंबर 2023 से शुरू किया जाएगा। इसके अंतर्गत चालान और बिल मांगने वाले ग्राहकों की संस्कृति को प्रोत्साहित किया जाएगा और इसका नाम दिया गया है मेरा बिल मेरा अधिकार। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। अगला सवाल है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में निम्नलिखित में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? विकल्प है Mimi, Pushpa, Rocketry the Nambi effect या फिर द कश्मीर फाइल्स। तो अभी हाल ही में उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की घोषणा की गई है जिसमें आर माधवन की film Rocketry the Nambi effect को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। बात करें इन सम्मानों को तो 24 अगस्त 2023 को उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की घोषणा की गई है। इसकी घोषणा दिल्ली के नेशनल मीडिया सेंटर में की गई। सुजीत सरकार द्वारा निर्देशित फिल्म सरदार उधम सिंह ने हिंदी में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता, तो वहीं सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार आर माधवन की film Rocketry the Nambi effect ने जीता है। तो ये दोनों फिल्म महत्वपूर्ण है, इन पर किसी पर भी सवाल बनाया जा सकता है। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया? आर माधवन की film Rocketry the Nambi effect को। वहीं सुजीत सरकार द्वारा निर्देशित फिल्म सरदार उधम ने हिंदी में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है। यहाँ पर यह बात ध्यान देने वाली है कि हिंदी में इसने सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस तिथि को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? 14 जुलाई, 10 अगस्त, 14 अगस्त या फिर 23 अगस्त। अभी पिछले एक प्रश्न में मैंने चंद्रयान थ्री का जिक्र किया था। तो दरअसल चंद्रयान थ्री जो है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर 23 अगस्त को सफलतापूर्वक लैंड कर गया है और इस तिथि को मार्क करने के लिए, इसको एक तरह से यादगार बनाने के लिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है और यह तिथि है 23 अगस्त। तो यहां पर प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा।
चंद्रयान तीन की सफलता को चिन्हित करने के लिए 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। 23 अगस्त को भारत के चंद्रयान तीन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करके इतिहास रच दिया। इसी के साथ भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। यहाँ पर यह बात ध्यान रखिए कि दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, यानी कि अब तक किसी ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कराई है। वहीं अगर बात करें चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग की, तो ऐसा करने वाला भारत चौथा देश है। अन्य देश जो है यूएसए, रशिया और चाइना है, जिनका मिशन जो है चंद्रमा पर लैंड कर चुका है। लेकिन दक्षिणी ध्रुव यानी साउथ पोल की बात करें तो साउथ पोल पर अभी तक किसी ने सफलतापूर्वक लैंडिंग कराने में सफलता नहीं प्राप्त की थी। तो वह भारत पहला ऐसा देश बन गया है जिसने दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग कराने में सफलता हासिल की है। तो ये रहा आज के एपिसोड का अंतिम सवाल और इससे जुड़ा हुआ एक्सप्लेनेशन। तो आज के एपिसोड को इसी सवाल के साथ हम यहीं पर विराम देंगे। इन प्रश्नों के माध्यम से इन तथ्यों और सूचनाओं को आप सभी तक पहुंचाने का प्रयास किया गया, निसंदेह रूप से आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए सवालों, तथ्यों और सूचनाओं के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।